आस्थामेदीटीटीटीटमेंट तौटिए, मूवमेंट एड नोकोमोशन इन वटीबरेटे एड ने उसके आपडियोंगे वेडिसकशन करना हैं अब लोकोमोशन वेडिबरेतमें सबसे पहले हमडोग यह बात पता कर लेकिन कि वेडिबुड़े होते कौन से Vertebrate वो Organisms हैं जिनके अंदर Vertebrite यानी के Backbone वो मौझूद होती है और इसमें सबसे पहरे जो Class हमें दिसक्स करेंगे that is Spices या Fishes जो हमाँ पास होती है वो कैसे Move करती है Fishes जो हैं के अंदर मौझूद होती है Stream Lined Body First of All और इनकी Support के लिए इनके अंदर होती है Cartilage क्योंके पानी के Currents के साथ साथ मौवमेंट करती है और अगर इसने Opposite साइट पे जाना है तो अपने Fins की मौझूद की मदद से जो चोट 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 इसके पर है यह अपनी मर्जी की साइट पर जो है वो मौवमेंट कर लेती है तागे इसके जो आपके पास जो गिल्स है वो इसको एर वगैरा प्रोवाइड करते रहते हैं इसको oxygen देते रहते हैं जिसकी बाडी को requirement है और यह streamlined body की मेंद से पानी के अंदर movement जो है वो शो करती रहती है इसके लाव एक और इसके अंदर modified structure मौझूद है जिसको हम लोग कहते है swim bladder जो swim bladder है यह क्या करेगा swim bladder जो है कि ultimately आपकी body को bionce देगा यानिके जो जटका है body जो है वो उस तरह जम करती है उपर तो bionce जो है वो basically swim bladder की वज़ा से आपकी body को मिलती है उभरना fish का जो है वो इस वज़ा से होता है इसके लाव हम लोग दूसरा जो एक और discuss करेंगे important इसके modern class लो डिसके कह रहे हैं that is amphibians कि जो amphibians है यह basically move नहीं कर रहे होते हैं बलके they actually swim on the surface of this earth यह आपको पता है चुके पानी से निकलने वाले वो और गनीसम से जो के पानी में भी रहते हैं और यह जमीन पर भी रह सकते हैं modified होते हैं इनकी body जो है वो इस तरह की modified like frog वगएर आते हैं तो इनकी जो body है उसके अंदर pair of hind limbs जो है वो भी पाया जाता है और यह आपकी जो है जमीन के ओपर जो है वो jumping से यह movement जो है वो crawling से हैं कि किसी और procedure से यह movement जो है करते हैं आपकी earth के ओपर the swim on land यह book हमारी के अंदर लिखी है यह line यह आप लोगों ने इसको देख लेना है इसके लाब हो आपसे कहते हैं कि in the endurance, endurance वो होते हैं जिनकी tail नहीं होती, all organisms तो the entire skeleton and muscular system has been specialized for the peculiar swimming and jumping methods of locomotion by means of extensive thrust thrust extensor, extension से thrust लेते हैं यह movement लेते हैं, jumping लेते हैं और उससे ultimately move करते हैं लाग आपने frog को देखे है अब वो एकदम यह jump करेंगा आगे जाएगा पिर jump करेंगा आगे जाएगा तो इस तरह से इनकी body जैए वो movement शो करती है इसके मनतले को आपे हैं Reptiles के ओपर के Reptiles आपर जाएगे तो क्या गारते हैं तो Reptiles के अंदर बाइस डर्ड़त उत्पा जो आपा पाई जाते हैं लाइक हमार पर जो रूस प्रॉपर गर्यरा तो वह जो है वो पिर्टाइल्स क्या करेंगे कि उनके अंदर तो मौझूद है लेक्स के पेर्स ठीक है हां लिम फॉल निम पाई जाते हैं उनकी मुव्मेंट कर लेते हैं कुछ ऐसे इसना स्नेक्स वगार है तो वो लोग क्या करेंगे वो क्रॉल करेंगे यह इसको पर रिंगेंगे जमीन के उपर और उनकी बाड़ी भी किस तरह से करेंगी वो मस्कुलर कॉंट्रेक्शन एंड रिलेक्सेशन की मरस से उनकी बाड़ी जाय मुव्मेंट करते हैं इसके लाव बुक में कोई और इंपॉर्डंट जीज यह के इसकी बाड़ी का जो टेल है वो बेसिकली बाड़ी की जो है वो बैलंस को पर ग्रार र निम्स पर यान दो टांग में ऑड़ों चलने वाले ढाय ऑन वही उन्हों इसलिए इस थरह अपनी आपको इपनी बॉड्य को मॉड् história किया है दो टांग को चलने के लिए ताह ऍकरम का वाले नकिकी जो फौरम्प्र वालेम्स है वह फॉड금 हог भो प्रेल स्वीकार करने के लिए इस्तामाल कर सकें इसलिए अपनी बाड़ी को जाए वो मौटिफाय कर दिया है खर से मापस एर की केस आता है एर के अंदर जो है इसके अंदर विंग जो है और फैदर्स है यह आर प्रेजंट इसके अंदर और इस देरा से उसके मेरे फिलाइड अब गया डिते हैं हवा गदोश पर है वड़ते हैं दो तरह मौजब यह थिलाइज को हमति हो ती होरो नाम देते है एक वे फ्लाइड का और एकक को हम लोग न जो crants है कि इसके crants हो है वो इसको कोई support नहीं दे रहे है बर्ट को तो बर्ट पर क्या करेगा वो glide करेगा वो अपने wings को movement देगा इसकी वाइज़ से active flight कहलाएगी इसके अपको ATP अवगर के molecules रहे हैं वो required हैं ताकर लगतार उस muscle की movement हो सके दूसरे चीज़ इंपॉर्टन है इस passive flight, passive flight में क्या होगा कि जो आपके वास air है वो इस तरह से stream-line support देगी आपके muscle, आपके feathers को, bird's feathers को कि उसके तो पर हैं वो हवा के दोश पे उड़ेंगे और वो अपनी body के angles को तरह से करें कि इस तरह हवा के molecules जा रहे हैं ताके इसकी body जो है वो बगेर आपने wings को flap किये वो हवा के दोश पे अचे अब इसके लावव हमरे पर में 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 इनकी में पर तीन मुक्तलिफ केटेगRI'S है उसे फंटाउर की चलते वैसे बाइपेद्ल यह होते है नकार हमेँ कि के लोगाइट करें तो मेर्ट के केस में 3 हमार shootings मॉठ्स हैं सबसे पहले हमार पर कुछ माइळक्स्य हुते हैं प्लंकी हैं कि िदगेँड़े की दर्बाड किरेड्य नावा है जिब से पहले हम लोग इनकी discussion करें तो planting grades में क्या होता है कि walk on their souls with palm, wrist and digits for example planting grade में वो कौन सी organism है जो के अपनी wrist, जो पाउं की wrist है, wrist के इलावा अपनी palms, feet palms feet palms के इलावा जो इनकी toes हैं कि सारी जिदें जमीन पे रखते हैं, वो कौन है? humans है, humans के लावा वो chimpanzees है, homorrectus थे या वो बंदल वगारा यह सारे जो हैं कि planting grades होते हैं, इसके लावा जो digital grades है, उनमें आएंगे हमारे बादे मामल्स जो के movement करते हैं on their digits only, suppose हमारे बास कौन है, rabbits, rabbits बगारा सिर्फ digits पे movement करते हैं और जो anguli grades हैं, इनके basically, जो feats हैं, वो modified होते हैं to hoofs, और यह ultimately इनकी body को बहुत fast acceleration देते हैं, इनकी body, बड़ी pace के साथ movement करते है, hoofs के अंदर कौन होगा है, horses बगारा, so यह हमारे बास यह इस तरह के organism हैं, like dears है, यह dears, gods, यह तमाम जो organism हैं, यह इस case में आते है, anguli grades के, परसाएंगे, rabbits वगारा, यह movement करते हैं, और on planting grades में परसाएंगे, man, like monkeys, etc, so यह हमारे पास हैं, 3 तरह के मुक्तलिफ modes of movement documentation in case of mammals, okay, इसके लाब में, जो evolution है, उसका क्या effect है, इन तमाम organism चे ओपर, के book क्या कहती है, कि there are basically two types of evolutionary, you know, origin of the feats, एक हमारे पास वो है, जो के body की sides से निकली है, यह कौन से vertebrates है, the tetra ports, land vertebrates, which are tetra ports, इनकी जो body है, वो निकली है, like हमारे पास reptiles वगारा, उनकी sides of bodies जो हैं, वहां से निकली हैं, उनके feats, यानि उनकी जो legs है, the legs portion जो हैं, जो उनकी body को movement देता है, the sides of bodies वो निकली है, और वो बले organism जो के tetra port है, उनकी body से निकलने वाले feats हैं, वो सारे के सारे, वो from the depth of their belly, वो उनके पेट की निचे से जो हैं, वो निकली है, इसको हम लोग नाम दे beneath the body, अब हम लोग देखें, अगर sides की बात करें, तो देखें, sides of body से कौन से निकलते हैं, जैसे हमारे पास हैं, मिसाल के तौर पर वो, जो tetra port हैं, जो चार पाउं पर चलने वाले organism हैं, side से निकलेंगे, उनके तमाम parts, like हम cow की बात करें, या हम लोग बात करें, about, for example, donkey, तो हमारी body की sides से निकल के body की नीचे से निकलते हैं, वो निगलते हैं, हमारी तांगे वगारा, तांगे हमारी body को bipedally, तो है, movement मिल सके, so this was all about our chapter, and if you have any kind of question, you can mail us, thank you so much.